Dosto aaj mai aapko बताऊंगा मस्त वाले लैपटॉप जो आप ले सकते हैं asus की तरफ से। तीन लैपटॉप है मेरे पास, स्टूडेंट हैं आप, प्रोफेशनल हैं, ऑफिस गोइंग है, या फिर आपको चाहिए एक स्वैग वाला लैपटॉप, सब कुछ आपको मिल जाएगा। पहले बात करते हैं इस लैपटॉप की, जहां पर आपको आई फाइव थर्टीन जनरेशन प्रोसेसर मिल जाएगा और यहां पर आप देखेंगे ना आपको एच लिखा हुआ मिल रहा है। एच का मतलब है हाई पावर। तो ये लैपटॉप पावर यूजर के लिए बना हुआ है, जिसको थोड़े कम प्राइस पे पावरफुल लैपटॉप चाहिए। गेमिंग आपको करनी है, यहाँ पर अच्छी गेमिंग आप कर सकते हैं। गेमिंग के टाइम पे हीटिंग को कंट्रोल करने के लिए ये अच्छा सा पीछे बड़ा सा वेंट मिल जाएगा आपको, जो कि हीटिंग को कंट्रोल में रखने के लिए हेल्प करेगा। साथ में सोलह जीबी रैम है, पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी है। एस एस डी की मदद से मल्टीटास्किंग यहाँ पर और इजी हो जाती है। और दोस्तों मान लो आप लैपटॉप यूज नहीं कर रहे हैं, वो स्लीप मोड पे चला गया है, जैसे ही आप टच करेंगे एकदम से एक सेकंड से भी कम का टाइम लगेगा, ये लैपटॉप वापिस आपके सामने हाजिर हो जाएगा। आपको वो लोडिंग लोडिंग वाली वेट नहीं करनी पड़ेगी। बाकी जहां तक ग्राफिक्स की बात है तो यहाँ पर इंटेल आईरिस एक्स ई ग्राफिक्स हैं, तो सीपीयू जीपीयू मिलकर बहुत सही यहाँ पर काम करते हैं, आपको शिकायत नहीं आने वाली है। फास्ट चार्जिंग यहाँ पर दे रखी है, जीरो से हंड्रेड परसेंट ये लगभग पचास से पचपन मिनट के आसपास चार्ज हो जाएगा। बैकअप अच्छा है, पावर एफिशिएंट है ये प्रोसेसर भी। साथ में अगर मैं डिज़ाइन और बिल्ड की बात करता हूँ ना, देखो डिज़ाइन मुझे एलिगेंट लगा, कोई दिक्कत नहीं है डिज़ाइन दिखने में। और पीछे जो आपको बैक पैनल मिल रहा है ये प्लास्टिक का है और मैट यहाँ पर दे रखा है, ग्लोसी नहीं है, ये सही लग रहा है ये भी देखने में। साथ में साइडों में सभी जरूरी पोर्ट्स यहाँ पर मिल जाएंगे आपको। नॉर्मल यूएसबी पोर्ट तो है ही, सी टाइप पोर्ट भी यहाँ पर दे रखे है आपको। और साइड में भी आपको ये हीटिंग कंट्रोल करने के लिए वेंट दे रखे हैं, जहाँ से जो इसका पंखा लगा हुआ है ना उसकी हवा पास होती रहेगी। बाकी दोस्तों जैसे कि आप ट्रैवल करते हो, लैपटॉप को यूज करते हैं, लॉन्ग रूट पे आप जा रहे हैं, बैग में इसको रखा हुआ है, तो वेट का आपको इतना इशू नहीं आएगा। इसका वेट है 1.8 केजी। इसका एक और बहुत कूल फीचर है, इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको कीपैड के ऊपर ही मिल जाएगा। वरना क्या होता है ना, कॉर्नर पे दिया होता है, ऊपर अलग से हमें टच करना पड़ता है। अगर आप रात को काम करते हैं तब भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। इसका जो कीपैड है वो फुल साइज है और यहाँ पर बैक लाइट भी अवेलेबल है, तो रात को अंधेरे में कीबोर्ड इसका चमकता रहेगा। और दोस्तों कई बार क्या होता है ना, कैमरा से हम थोड़ा डरते हैं, हमें लगता है कहीं कोई ऐप या कुछ हमें ट्रैक ना कर रहा हो। ऐसे में यहाँ पर कैमरा के लिए अलग से शटर बटन मिल जाएगा, उसको आप कर दो ऑन, फिर कैमरा आपका विजिबल नहीं रहेगा, मतलब वो आगे उसके कवर आ जाएगा। ये भी एक प्लस पॉइंट रहता है, आजकल ये सभी को फीचर देना चाहिए। बाकी वाईफाई सिक्स वगैरह फीचर सभी हैं, कनेक्टिविटी को लेकर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, पोर्ट सभी मेन मेन आपको मिल जाते हैं। इस चीज़ के लिए तो थम्स अप है। और मैंने डिस्प्ले आपको बता ही दिया, 16 इंच का आईपीएस पैनल है, इसमें कंटेंट देखने का आपको मजा आएगा, कलर रिप्रोडक्शन में दिक्कत नहीं है, डिस्प्ले ब्राइट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, व्यूइंग एंगल भी इसके अच्छे हैं। बाकी मैट है, इसका तो आपको अलग से मजा आएगा ही यहाँ पर कंटेंट देखने का। बाकी अगर आपका यूज ऐसा है जिसमें आप कंटेंट ज़्यादा स्ट्रीम करना पसंद करते हैं, नेटफ्लिक्स पे, हॉटस्टार पे आप चिपके रहते हैं, ऐसे में आपके लिए बेस्ट रहेगा इसका जो अगला मॉडल है वो वाला, जो कि है दिखने में वो भी इसी की तरह ही है, लेकिन वो आता है OLED पैनल के साथ। बाकी प्रोसेसर वगैरह उसमें भी सेम है, लेकिन OLED पैनल है। इसकी स्क्रीन साइज है 15.6 इंच। यह है Vivobook 15। अब देखो OLED पैनल जो है ना, इसका अपना बड़ा एडवांटेज रहता है। यहाँ पर आपको डीप ब्लैक देखने को मिल जाएगा। इसमें छोटी छोटी अलग एलईडीज लगाई जाती हैं। मान लो आप कोई ऐसा कंटेंट देख रहे हैं जहाँ पर ब्लैक भी है, व्हाइट भी है, या फिर और भी कलर्स हैं। अब जब जो ब्लैक वाला पार्ट होगा ना, वहाँ की जो लाइट्स हैं, जो छोटी छोटी एलईडीज हैं, वो बिल्कुल बंद हो जाएंगी, जिसकी वजह से प्रॉपर डीप ब्लैक आपको दिखेगा। और मैं आपको बता देता हूँ, OLED की जो कमी है वो कोई पूरी नहीं कर सकता। यहाँ पर कंटेंट देखने का आपको जो मज़ा आएगा ना, वो बिल्कुल लाजवाब है। ग्लोसी पैनल है इसमें, यहाँ पर कलर रिप्रोडक्शन कमाल का है, मतलब व्यूइंग एंगल्स भी इसके बहुत ही बढ़िया मिल जाते हैं। ब्राइट है डिस्प्ले, मज़ा आएगा इसको भी यूज़ करने का। प्रोसेसर इसमें वही सेम है जो कि पहले वाले लैपटॉप में था, आई फाइव थर्टीन जनरेशन। अब बात करते हैं Asus Vivobook Flip के बारे में। अब देखो ये जो लैपटॉप है ना, इस तरह से आप इसको पूरी तरह से योगा करा सकते हैं। 360 डिग्री आप इसको टर्न कर सकते हैं। ये एडवांटेज है Asus के इस लैपटॉप का। ये देखिए अब ये बन गया नॉर्मल लैपटॉप। अभी तक मैं इसको टैब की तरह यूज़ कर रहा था। अब इसका क्या एडवांटेज है? इसका यही है, एक तो जब आप यहाँ पर कुछ ऐसा काम कर रहे हैं जहाँ पर आपको टच स्क्रीन चाहिए, तब यहाँ पर आपको पूरा एडवांटेज मिलेगा, क्योंकि ये आता है टच स्क्रीन के साथ और ये एस पेन भी आपको साथ में दे रखा है। आप ऑफिस में काम कर रहे हैं, कोई मीटिंग में आपको कुछ प्रोजेक्ट करना है या फिर आपको कोई प्रोजेक्ट दिखाना है, तो ऐसे में इसका जो स्वैग है ना वो अलग लेवल का निकल कर आता है। मेनली मुझे लगा ये प्रोफेशनल्स के लिए लैपटॉप बहुत बढ़िया रहेगा। एक तो साइज इसका थोड़ा छोटा है, कैरी करने में ये बहुत ईजी रहेगा और लाइट वेट है। लैपटॉप ज़्यादा हैवी नहीं है, मतलब उतना लाइट भी नहीं है, लेकिन हैवी फील नहीं हो रहा। आराम से आप इसको लंबे रूट पे भी कैरी कर सकते हैं। 14 इंच का OLED पैनल इसमें आपको मिल जाएगा, तो डिस्प्ले की क्वालिटी भी यहाँ पर काफ़ी बढ़िया दे रखी है। मूवीज़ देखने का मज़ा आने वाला है, या फिर कोई काम कर रहे हैं, कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे काम कर रहे हैं, तो आराम से आप पेन यूज़ करके अपने सारे काम आसानी से कर पाएंगे। अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करता हूँ तो यहाँ पर भी आई फाइव है थर्टीन जनरेशन वाला, लेकिन इसमें you series वाला प्रोसेसर आपको दे रखा है, जिसकी मदद से इसकी जो पावर एफिशिएंसी है ना वो बढ़िया रहती है। ऑप्टिमाइज किया गया है इसको पावर सेव करने के लिए। तो आप लगा लो बैटरी बैकअप इसमें आपको कमाल का मिलेगा। अगर आप ट्रैवल ज़्यादा करते हैं तो ऐसे में एक बार आप लैपटॉप को चार्ज कर लो, लंबे टाइम तक आपको दिक्कत नहीं आने वाली है इसके साथ। बाकी वैसे इसमें सारे काम आप आराम से कर सकते हैं। गेमिंग को ये टारगेट नहीं कर रहा, गेमिंग आप कर पाएंगे इसमें, लेकिन मेनली ये प्रोफेशनल्स के लिए बना हुआ है, गेमिंग का जिनसे मतलब नहीं है। सोलह जी बी रैम है और पाँच सौ बारह G B P C I based S S D है। अब ये थोड़ी अलग रहती है नॉर्मल एस एस डी के कंपैरिजन में। ये चिप रहती है, जैसे पहले रैम आती थी ना, रैम आपने देखी है जो डेस्कटॉप में डलती है, लंबी चिप होती है, उस टाइप की ये एस एस डी रहती है। ऑलमोस्ट यहाँ पर सारे पोर्ट्स हैं जो हमें डेली लाइफ में चाहिए। U S B, C type, headphone jack, कोई कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ पर नहीं किया गया। नहीं तो क्या होता है, कई बार ऐसा कॉम्पैक्ट लैपटॉप बनाया जाए ना या ट्रैवलिंग के लिए बनाया जाए तो पोर्ट्स वहाँ से काट दिए जाते हैं। हीटिंग कंट्रोल करने के लिए भी साइड में ये वेंट दे रखी है आपको, और नीचे भी पूरा स्पेस है जहाँ से हवा पास हो सकती है। अगर आप यहाँ पर वीडियो कॉलिंग वगैरह करते हैं तो इसका कैमरा हाई क्वालिटी है, जो फ्रंट कैमरा आपको मिल रहा है। साथ में थ्री डी नॉइस कैंसिलेशन का भी ऑप्शन इसमें डाला गया है, अलग से माइक दे रखा है नॉइस कैंसिल करने के लिए। ये भी चीज़ें हमें लैपटॉप में थोड़ी कम ही देखने को मिलती है, लेकिन Asus ने ये चीज़ प्रोवाइड करवा रखी है। प्राइसिंग की अगर मैं बात करता हूँ, ये तीनों लैपटॉप आपकी स्क्रीन पे हैं और तीनों के प्राइसिंग आप देख सकते हैं। जो फ्लिप वाला है ये आपको मिलेगा सेवन नाइन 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 जीरो में, OLED पैनल वाला seven four double nine zero, और जो मैंने सबसे पहले आपको दिखाया था उसका प्राइस है सिक्स फोर नाइन नाइन जीरो। बाकी इस पे ऑफर्स बहुत आते हैं यार, आप ये लगा लो बिग बिलियन डे आ रहा है और भी ऑफर आ रहे हैं, बहुत ही कम प्राइस पे आप इनको बाय कर पाएंगे। बाकी आप बताओ मुझे कमेंट्स में आपको ये लैपटॉप कैसे लगे हैं, Asus की न्यू सीरीज जो ये है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको हेल्प मिली होगी, आज की वीडियो से हेल्प मिली है। वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.